Hello everyone, study with us में आपका एक बार फिर से स्वागत है। और आज हम यूजीसी net paper 1 का जो मॉक टेस्ट है उसका पंद्रहवा वीडियो डिस्कस करेंगे। चौदह वीडियो मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दी थी, अगर आपने वो नहीं देखी है तो आप देख सकते हैं, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। क्योंकि नेट के exam की अभी डेट फिक्स नहीं हुई है और जो चांसेस हैं नेट के exam के वो नवंबर या दिसंबर में हैं, तो तब तक के लिए आप जो इस मॉक टेस्ट को सॉल्व कर सकते हैं। इससे आपको फ़ायदा ये होगा कि आपको ये पता चलेगा कि आपकी तैयारी किस प्रकार की है। और ये जो क्वेश्चंस मैं लेके आया हूँ ये क्वेश्चन पेपर के क्वेश्चन हैं, क्योंकि आप सभी को पता है कि जो पेपर में क्वेश्चन होते हैं वो रिपीट होते हैं। तो यहाँ की जो सीरीज़ आप देख रहे हैं एक दो तीन, ये अलग होंगी क्योंकि मैंने इस वीडियो में जो है कंप्रीहेंशन और मैथमेटिकल रीजनिंग के क्वेश्चंस को नहीं लिया है और लगभग सभी टॉपिक के क्वेश्चन आपको इसमें मिल जाएंगे। Teaching aptitude, research aptitude, communication, people and environment, ये सभी जो है आपको यहाँ पर मिलेंगे। तो चलिए देखते हैं आपको कितने क्वेश्चन इसमें से सही जाते हैं। ठीक है, तो आंसर का पहले आप गेस करें, फिर उसके बाद मैं आपको इसके आंसर बताऊंगा। चलिए, पहला जो क्वेश्चन है वो ये है, शिक्षण अधिगम संबंधों के संदर्भ में निम्नलिखित निम्नांकित कथनों के समुच्चय में से कौन सा स्वीकार्य कथन है? अपने उत्तर दर्शाने के लिए सही कूट का चयन करें। ठीक है, तो पहला देखते हैं, जब छात्र किसी परीक्षा में असफल होता है तो वह शिक्षक है जो असफल होता है। ठीक है, ये। दूसरा, प्रत्येक शिक्षण का उद्देश्य अधिगम सुनिश्चित करना होता है, ये भी ठीक है। अधिगम के बिना शिक्षण हो सकता है, ये भी सही है। और शिक्षण के बिना कोई अधिगम नहीं हो सकता, तो ये भी सही है। तो इसका सही आंसर होगा कोई शिक्षक शिक्षण करता है किंतु वह सिखा सीखता भी है। ठीक है, तो ये कहीं ना कहीं इसमें गलत हो सकता है। तो इसका सही आंसर जो है वो है option number B, according to answer key. ठीक है, आंसर की के तहत मैं आपको इसके आंसर बताते चल रहा हूँ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, अधिगम एक जीवन पर्यंत प्रक्रिया है। अब इसका तर्क दे रखा है, यानी रीजन भी दे रखा है उसका, कि अधिगम के उपयोगी होने के लिए इसे जीवन प्रक्रमों से जोड़ा जाना चाहिए। ठीक है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए, यानी कि ए और आर दोनों सही है और इसकी व्याख्या जो है वो भी सही की गई है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, कि शिक्षण की प्रभावकारिता का निर्णय निम्नांकित में से किया, किस रूप में किया जाना चाहिए? किस रूप में किया जाना चाहिए आपको इसको बताना है। तो आई होप आंसर का आपने गेस कर लिया होगा। तो इसका सही आंसर है option number C, according to answer की, छात्रों के अधिगम परिणामों के आधार पर। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट है, निम्नांकित में से किस शिक्षण विधि में शिक्षार्थी की भागीदारी को इष्टतम तथा पहलकारी बनाया जाता है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, परियोजना विधि के द्वारा, प्रैक्टिकल के द्वारा। ठीक है, नेक्स्ट है, शिक्षण प्रभावकारिता को प्रभावित करने वाला एक सर्वाधिक शक्तिशाली कारक किससे संबंधित है? तो ये संबंधित है शैक्षणिक व्यवस्था से। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब इसमें अभिकथन और तर्क दे रखे हैं। तो पहला ये कह रहा है कि निर्माणात्मक मूल्यांकन अधिगम की गति को त्वरित बनाता है, और इसका तर्क दे रखा है कि संकलनात्मक मूल्यांकन की तुलना में निर्माणात्मक मूल्यांकन अधिक विश्वसनीय है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि ए सही है और आर जो दे रखा है वो गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी विद्यालय का प्राचार्य विद्यालय के कार्यक्रमों में शिक्षकों तथा छात्रों के प्रतिभाग को अभिवृद्ध करने की संभावना का पता लगाने के लिए उसके साथ साक्षात्कार सत्र आयोजित करता है। यह प्रयास अनुसंधान के किस प्रकार से संबंधित है? ठीक है, सीधी भाषा में अगर मैं कहूं तो जो साक्षात्कार होता है, जो इंटरव्यू होता है, वो किस प्रकार की रिसर्च का हिस्सा है, आपको ये बताना है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, क्रियात्मक अनुसंधान का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रियात्मक अनुसंधान करने में सोपानों का सामान्य अनुक्रम क्या होता है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, पहले योजना का निर्माण करना, फिर क्रियान्वयन करना, फिर प्रेक्षण करना और फिर विमर्श करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नांकित में अनुसंधान चरणों का कौन सा क्रम तार्किक है?
तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, समस्या स्थापन, परिकल्पना निर्माण, शोध अभिकल्प का विकास, प्रदत्त एकीकरण, प्रदत्त विश्लेषण, सामान्यकरण और फिर निष्कर्ष का निरूपण। ठीक है ना, ये चरण होते हैं अनुसंधान की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब इसमें जो है मिलान करने हैं हमें, आप देख सकते हैं। तो चलिए मिलान करते हैं इसमें। तो ए का यानी प्रयोगात्मक विधि स्रोत का जो संबंध है वो है मानकीकृत परीक्षाओं से। ठीक है, मानकीकृत परीक्षाओं से। और फिर उसके बाद बी का जो संबंध है वो है विशेष अभिलक्षण परीक्षाओं से। ठीक है ना, यहीं से अपना आंसर पता चल जाता है और हमारा आंसर है ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी हमारा इसका आंसर है। नेक्स्ट है, शोध नैतिकता का विषय शोध के किस चरण में संगत माना जाता है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, प्रदत्त संकलन तथा विवेचन के चरण में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नांकित में किस प्रारूप में प्रतिवेदन प्रारूप औपचारिक रूप से निर्देशित निर्दिष्ट होता है? तो सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, डॉक्टर स्तरीय शोध पत्र में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रभावी संप्रेषण में पहले से यह माना जाता है, क्या माना जाता है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, बोध। ठीक है ना। नेक्स्ट है, जब मौखिक तथा अमौखिक संदेश परस्पर विरोधी हैं तो यह कहा जाता है कि अधिकांश लोग विश्वास करते हैं। किस पर करते हैं विश्वास? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, अमौखिक संदेशों में। ठीक है, अमौखिक संदेशों में। नेक्स्ट है, किसी सूचना समृद्ध कक्षा व्याख्यान की सामान्य विशेषता इसके किस प्रकृति के होने में होती है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, तथ्यात्मक। तथ्यात्मक। नेक्स्ट है, भावबोधक संप्रेषण किसके द्वारा प्रेरित होता है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी, कूट लेखक यानी एनकोडर के व्यक्तित्व की विशेषताएं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सकारात्मक कक्षा संप्रेषण का परिणाम निम्नांकित में से क्या होता है?
तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, अनुनय। अनुनय। नेक्स्ट है, कक्षा संप्रेषण किसका आधार है? ऑप्शन ए कहता है सामाजिक पहचान का, दो बी कहता है बाह्य निरर्थकताओं का, या सी पूर्वाग्राही उदासीनता का, या फिर सामूहिक उग्रता का। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, सामाजिक पहचान का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नांक सॉरी निम्नलिखित में से कौन सा कंप्यूटर मेमोरी प्रकार में से उच्चतम से न्यूनतम गति को सूचीबद्ध करता है? तो इसका सही आंसर है option number C, option number C, CPU registers, cache cache memory, main memory और फिर सेकेंडरी स्टोरेज। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से वेब 2.0 अनुप्रयोगों की कौन सी विशेषता है? तो इसका सही answer option number B, web 2.0 का अनुप्रयोग लोगों को आपस में मिलकर ऑनलाइन सूचना का आदान प्रदान करने की क्षमता पर केंद्रित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर के संदर्भ में एक समाहित समाहित प्रकाशन बनाने हेतु डेटा स्रोत में परिवर्तित सूचना के साथ प्रकाशन में अपरिवर्तनीय सूचनाओं के संयोजन के प्रक्रम को जाना जाता है। तो ये जाना जाता है किस रूप में? तो इसका सही आंसर है option number C, mail merge के रूप में। नेक्स्ट है डीवीडी प्रौद्योगिकी। डीवीडी का फुल फॉर्म आप मुझे, अच्छा इसमें वही पूछ रखा है, चलिए इसका क्वेश्चन आप, इसका आंसर जो है आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे, ठीक है। कमेंट बॉक्स में देखते हैं कितने लोग जो है इसका आंसर बताते हैं। आप क्वेश्चन को ठीक से पढ़ लें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब यहाँ पर अभिकथन और तर्क दे रखा है। अभिकथन में पूछ रहा है कि सतत विकास मानव समाज के कल्याण के लिए महत्वपूर्ण है। उसका कारण दे रहा है, ये तर्क दे रहा है कि पर्यावरणीय दृष्टि से सही नीति पर्यावरण को क्षति नहीं पहुंचाती है।